दोस्तों, जब रूस और यूक्रेन का युद्ध शुरू हुआ था, तब हर कोई यही सोच रहा था कि अब भारत किसका साथ देगा। हर किसी की नज़र बस भारत पर ही थी, लेकिन भारत ने रूस और यूक्रेन दोनों के तरफ़ अपना बराबर रिस्पॉन्स दिया था। जिसके पीछे की वजह यह थी कि भारत का दोनों देशों के साथ चलने वाला व्यापार, भारत दोनों ही देशों के साथ अपने व्यापार को खत्म नहीं करना चाहता था और शायद इसी वजह से भारत के इस फैसले पर अमेरिका भी नाराज़ हो गया था। आपको शायद पता नहीं होगा, लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक बार तो ऐसा समय भी आया था जब अमेरिका ने भारत को धमकाने की कोशिश कर दी। हालाँकि भारत पर इसका कोई असर नहीं दिखा और उसने अपना वादा निभाया और वह भारत अपने वादे पर खरा भी उतरा। इसी बीच अमेरिका की टाइटन कंपनी ने यह घोषणा कर दी कि वह भारत के अंदर 10,800 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करने वाली है, जिसमें ये ईवी यूनिट सेटअप करने वाले हैं और ये एशिया की सबसे बड़ी इलेक्ट्रिक व्हीकल यूनिट बनने वाली है। दोस्तों, कंपनी शुरू में वित्तीय वर्ष 2022-23 के दौरान भुज में 645 एकड़ की ज़मीन पर प्लांट स्थापित करने के लिए 1200 करोड़ रुपए का निवेश करेगी। भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों की बिक्री बढ़ रही है, साथ ही पब्लिक ट्रांसपोर्ट में भी इलेक्ट्रिक बसों की लोकप्रियता बढ़ रही है। इन सब के बीच अब भारत में इलेक्ट्रिक ट्रक बनने वाले हैं। अमेरिका स्थित गुजरात के मूल निवासी हिमांशु पटेल की कंपनी ट्राइटन गुजरात में देश का पहला ई ट्रक बनाएगी। इसके लिए कंपनी ने गुजरात सरकार के साथ समझौता भी किया है। दोस्तों, यूनिट तैयार हो चुकी है और वो भी हमारे भारत के अंदर ही। जी हाँ, यूनिट भारत के गुजरात में तैयार की गई है और इसकी सबसे बड़ी और अच्छी बात तो यह है कि दोस्तों के ट्राइटन के इस प्लान में मेड इन इंडिया ट्रक को रोल आउट किया जा रहा है। और तो और ट्रक में इस्तेमाल होने वाले सभी कलपुर्जों का निर्माण पूरी तरह से भारत में और भारतीय कंपनियों द्वारा किया जाएगा। हमारी संभावित मैन्युफैक्चरिंग साइट भी इन कंपनियों के प्लांट होंगे। इस तरह हम अपने ट्रकों के लिए एक संपूर्ण इकोसिस्टम तैयार करेंगे। आज हमने भी बैटरी, सर्किट, सेमीकंडक्टर और कल पुर्जे सहित कल पुर्जे बनाने वाली नौ कंपनी के साथ साझेदारी की है। ये सभी हमारे पार्क से पास होंगे, ऐसा कहना है ट्राइटन ऑनर हिमांशु पटेल का। अगर दोस्तों इस ट्रक की खासियत पर जाएँ तो इस made in India electric truck को फुल चार्ज करने के बाद इस पर 45 टन लोड करके 300 किलोमीटर तक ले जाया जा सकता है और इसमें फास्ट चार्जिंग के साथ साथ नॉर्मल चार्जिंग के ऑप्शन भी हैं और ये कुछ ही समय में ही इस इलेक्ट्रिक ट्रक को पूरा चार्ज कर देते हैं। दोस्तों, इलेक्ट्रिक ट्रक कई नए फीचर्स के साथ तैयार किया गया है। इसमें खासतौर पर महिलाओं का ध्यान रखा गया है, क्योंकि इस ट्रक में ऐसे कई ऑप्शन दिए गए हैं जिनसे महिलाएँ आसानी से इसे चला सकती हैं। वैसे इसकी सबसे बड़ी खास बात तो यह है दोस्तों, जहाँ नॉर्मल ट्रक को तैयार 16 mm के फ्रेम में किया जाता है, वहीं इसको 18 mm के, के इस फ्रेम के साथ तैयार किया जाएगा, जो आसानी से मुड़ता नहीं है। यानी एक्सीडेंट होने के मामले में भी ये ट्रक काफी ज्यादा सेफ है। वहीं इस पूरे ट्रक में कई मल्टीपल सेंसर, कैमरा के साथ साथ कई एडवांस क्वालिटी की डिस्प्ले भी हैं, जिसमें सारी नेविगेशन ड्राइवर को आसानी से मिलती रहेगी।
ट्राइटन इलेक्ट्रिक व्हीकल का भुज प्लांट 600 एकड़ से ज़्यादा की भूमि पर फैलकर बनाया गया है। पूरा होने पर यह प्लांट 30 लाख वर्ग फुट आकार में होगा। भारत में ट्राइटन ईवी द्वारा निर्मित होने वाले हाइड्रोजन आधारित वाहनों का विकास गुजरात की राजधानी अहमदाबाद के पास आणंद में इसके अनुसंधान एवं विकास केंद्र में किया जा रहा है। यह प्लांट ट्राइटन ईवी के वैश्विक अनुसंधान एवं विकास केंद्र के रूप में भी काम करेगा। ट्राइटन वैश्विक बाज़ार में ईवी इलेक्ट्रिक कारों, ट्रकों और स्पेशल पर्पज व्हीकल की बिक्री करता है। ट्राइटन ईवी के इससे पहले तेलंगाना में अपना एक प्लांट लगाने की उम्मीद थी। कंपनी ने अपनी भारत योजना की शुरुआत करते हुए पिछले साल हैदराबाद में अपनी आठ सीटर एच इलेक्ट्रिक एसयूवी को पेश किया। इसने कहा कि कंपनी का लक्ष्य देश में इलेक्ट्रिक कार, एसयूवी और पिकअप ट्रक बनाने के लिए एक स्थानीय मैन्युफैक्चरिंग प्लांट स्थापित करना है, जिसे भारत में बेचा जाएगा और अन्य दक्षिण पूर्वी एशियाई बाजारों में भी निर्यात किया जाएगा। ट्रक को चार्ज करने के लिए 16 कंपनियों से करार किया गया। ऑन बोर्ड चार्जिंग भी उपलब्ध है। इस ट्रक में 12 गियर हैं। इस ट्रक को भारत की सड़कों और पर्यावरण के हिसाब से डिजाइन किया गया है। अब तक बाईस हज़ार ट्रक बुक हो चुके हैं। बिक्री लक्ष्य पहले वर्ष में 200 ट्रक है। कंपनी ने अपना पहला ट्रक तीन साल पहले अमेरिका में बनाया था और यह ट्रक उन्हीं के अनुभव से बना है, जो किसी भी ढलान पर आसानी से चल सकती है। मूलतः गुजरात और अमेरिका में स्थायी हुई हिमांशु पटेल की ट्राइटन कंपनी ने यह इलेक्ट्रिक ट्रक बनाया है। दोस्तों, अगर भारत के पहले इलेक्ट्रिक ट्रक की बात करें तो उसको नाम दिया गया है rhino 5536 इलेक्ट्रिक ट्रक और ये भारत का पहला इलेक्ट्रिक ट्रक भी है। इसकी टॉप स्पीड 90 किलोमीटर पर आवर है और इसके सिंगल चार्ज पर रेंज भी 400 किलोमीटर है और साथ ही इसमें फास्ट चार्जिंग की फैसिलिटी भी मौजूद है। दो सौ पैंसठ केवी लिथियम आयन फॉस्फेट बैटरी के साथ आने वाले ये बेहतरीन ट्रक 250 किलोमीटर तक का माइलेज प्रदान करती है। साथ ही है दो मीट्रिक टन से अधिक सामान की आवाजाही कर सकती है। इतना ही नहीं, यह ट्रक शानदार शीतल प्रणाली के साथ आता है, जो इसकी बैटरी को गर्म होने से रोकता है और लंबे समय तक ट्रक को ड्राइव किया जा सकता है। ताप पर नियंत्रण रखने के लिए बैटरी पैक के साथ पहले से ही air condition secondary cooling system install रहता है, जो प्रत्येक बैटरी सेल को 35 डिग्री सेल्सियस तापमान से नीचे रखता है। 160 के डब्ल्यू एच का फास्ट चार्जिंग सिस्टम उपलब्ध है, जिससे काफ़ी आसानी से 90 मिनट यानी मात्र डेढ़ घंटे के अंदर फुल चार्ज किया जा सकता है। ज़ीरो से 100 प्रतिशत चार्ज होने पर 250 किलोमीटर तक का सफ़र तय किया जा सकता है। Proprietary vehicle control software install रहता है, जो इसकी माइलेज को बेहतर करता है। इसके बाद दूसरे इलेक्ट्रिक ट्रक की बात करें तो उसे बना है ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक ने। ओलेक्ट्रा टिपर भारत में अपनी तरह का पहला ट्रक है, जो एक बार चार्ज होने पर 220 किलोमीटर तक की यात्रा तय कर सकता है। इस ट्रक को भारी बोगी सस्पेंस ट्रिपल के साथ बनाया गया है और इन इलेक्ट्रिक ट्रक की सप्लाई बहुत ही जल्द गवर्नमेंट के एक बड़े इंफ्रास्ट्रक्चर में होने वाली है, जिसमें 20 ट्रक सप्लाई करने की बात कही गई है। दोस्तों, ये ट्रक भी काफ़ी एडवांस क्वालिटी के साथ बनाए गए हैं। इसके अंदर लोड कैपेसिटी अट्ठाईस हज़ार किलोग्राम की है और ये ट्रक सिंगल चार्ज में 150 किलोमीटर तक चलता है और साथ ही इसमें फास्ट चार्जिंग और नॉर्मल चार्जिंग की फैसिलिटी भी मौजूद है। दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कि भारत का ईवी सेक्टर आज तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। साल 2023 के केवल तीन महीने में ही दो दशमलव सात आठ लाख यूनिट इलेक्ट्रिक व्हीकल को सेल किया जा चुका है और आने वाले 2030 तक इलेक्ट्रिक व्हीकल का मार्केट बढ़कर कहां पहुंचने वाला है और भारत इस सेक्टर में कितनी अहम भूमिका निभाने वाला है, आप सोच भी नहीं सकते। क्योंकि दोस्तों, अगर भारत ने इस सेक्टर में अपनी जड़ें अभी से मजबूत कर ली तो फिर आने वाला समय हमारे लिए बहुत अच्छा होगा। अब अगर बात करें भारत के रूस और यूक्रेन से अच्छे संबंध बनाने की, तो भारत से रूस से डिफेंस ऑयल और यूक्रेन से भारत में रेलवेज और मरीन इंजन को इंपोर्ट किया जाता है और ये बहुत बड़ी वजह है जिसकी वजह से भारत ने रूस और यूक्रेन के लिए अपना न्यूट्रल स्टैंड रखा। और अमेरिका पहले से इस बात को जानता था, इसके बावजूद उसने भारत से 10,800 करोड़ का निवेश किया। अब सबसे मेन सवाल, इस ट्राइटन ट्रक की कीमत क्या है? वैसे अभी तक केवल यही सुनने में आ रहा है कि यह ट्रक की कीमत एक दशमलव एक करोड़ प्राइस होगा और इससे पहले भारत ने इलेक्ट्रिक ट्रक बनाए हैं, उनका प्राइस इससे कम ही है। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।